हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Chhavi kitchen में। आज मैं बनाऊंगी matar paneer ki sabji. ढाबे restaurant में जो आप सब्जी खाते हैं उससे भी टेस्टी बनके तैयार होगी। तो चलिए फटाफट matar paneer ki sabji बनाना शुरू करते हैं। Matar paneer बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में आधा कप तेल डालेंगे और तेल गर्म हो जाने से पनीर डालेंगे। यहाँ मैं 250 ग्राम पनीर ली हूँ और पनीर को हल्का फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। पनीर फ्राई हो गया है, अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह बचा हुआ पनीर भी तल लेंगे। फ्राई किया हुआ पनीर थोड़ा कड़ा हो जाता है तो हल्का गुनगुना पानी में एक चम्मच नमक डाल करके पनीर डाल देंगे तो पनीर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। अब कढ़ाई गरम करेंगे, आधा कप तेल डालेंगे और एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटी चम्मच राई डालेंगे, दो तेज़पत्ता डालेंगे और एक सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे और कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। और अब डाल लेंगे प्याज। यहाँ मैं तीन मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके ले ली हूँ और हल्का फ्राई कर लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। और अब आधा छोटी चम्मच नमक डाल लेंगे तो प्याज जल्दी से फ्राई हो जाएगा। प्याज हल्का फ्राई हो गया है। अब डाल लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ मैं दस बारह कली लहसुन और एक इंच अदरक को पेस्ट बना करके ले ली हूँ। आप कद्दूकस किया हुआ भी अदरक लहसुन ले सकते हैं। अदरक लहसुन को भी प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डाले हैं तो कढ़ाई में चिपक रहा है तो दो चम्मच पानी डालेंगे तो अदरक लहसुन कढ़ाई से निकल जाएगा और प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। यहाँ मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पेस्ट बना करके ले ली हूँ और टमाटर लाल यूज कीजिएगा तो सब्जी का कलर अच्छा आएगा। और प्याज के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे टमाटर को। प्याज टमाटर अच्छे से फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं। हल्का तेल भी अलग होने लगा है। अब डाल लेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा और सबको मिक्स कर लेंगे। लगभग दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मसाले को ढक करके दो से तीन मिनट पकाएंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मसाले को ढक करके पकाते हुए दो से तीन मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं मसाले से हल्का तेल अलग होने लगा है। और अब गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे और लगातार चलाते हुए मसाले को भून लेंगे। ऐसा करने से कुकिंग प्रोसेस फास्ट हो जाएगा और सब्जी का भी टेस्ट अच्छा आएगा। मसाले से तेल अलग होने लगा है, मसाले अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल ड्राई भी हो गया है।
और अब डाल लेंगे दूध का मलाई। यहाँ मैं आधा कप दूध का मलाई ली हूँ और मलाई दो से तीन दिन का ही लीजिएगा, फ्रेश मलाई लीजिएगा। और मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे मलाई को और एक से दो मिनट भून लेंगे। मलाई डालने से सब्जी में चिकनाहट भी आएगी और सब्जी का टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। और अब डाल लेंगे एक कटोरी मटर। यहाँ मैं फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल की हूँ। आप फ्रेश मटर लेंगे तो हल्का बॉयल करके ले लीजिएगा। मसाले में मिक्स कर लेंगे। अब डाल लेंगे पानी और मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी थोड़ा गाढ़ी लग रही है तो यहाँ आधा गिलास पानी और ऐड कर लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। नमक पहले भी डाले हैं टमाटर प्याज पकाते समय, तो उसी हिसाब से नमक डालेंगे। ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और ढक करके दो से तीन मिनट पका लेंगे। दो से तीन मिनट हो गया है, ग्रेवी में भी उबाल आ गई है। अब यहाँ डाल लेंगे पनीर। पनीर पानी में डाला हुआ था तो पानी को निचोड़ करके डालेंगे। एक चम्मच रोस्ट किया हुआ कस्तूरी मेथी हाथों से क्रश करके डाल लेंगे। इससे सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आपके पास है तो डाल लें या स्किप भी कर सकते हैं। अब डाल लेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला। आप जो गरम मसाला पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। यहाँ मैं खड़ा गरम मसाला का पाउडर यूज की हूँ। इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब ढक करके पाँच से छः मिनट के लिए सब्जी को पका लेंगे। सब्जी को पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गया है। अब देख लेते हैं सब्जी को। सब्जी पक गई है। अब डाल लेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सब्जी में मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। सब्जी बनके रेडी हो गई है। इसे आप पूरे पराठे या नान के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार हुई है। वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में।